तो ये हैं अपनी दोनों बाइक्स ट्रायम, स्क्रेम्बर 400X एन हिमालेयन 450 स्क्रेम्बर को मैंने पच्छेस किया था नॉवंबर स्टार्टिंग में एन इस बाइक पे मैं तीन लॉंग ट्रिप कर चुका हूँ फर्स्ट वास बिंसर, उत्राखंड सेकेंड मुंसियारी एन लास्ट ट्रिप मैंने इस बाइक पे किया था जो की स्नूराइट थी टू कुफरी, शिम्बला एन नारकंडा इस बाइक को मैं टोटल चला चुका हूँ 4,337 किलोमेटर्स अपनी हिमालेयन 450 को मैंने पचेस किया था mid of December इस बाइक पे मैं दो long trip कर चुका हूँ first was Manali and Sisu and last trip था अपना Herschel Valley इस बाइक को मैं चला चुका हूँ 3,412 किलोमेटर्स so दोनों ही बाइक की first service हो चुकी है and मैं अब इन दोनों बाइक को हर तरह की terrain में जो है चला चुका हूँ चाहे वो city ride हो P car में city ride हो चाहे वो highway ride हो चाहे mountain twisties हो या फिर hardcore off-roading हो and आप लोग इस वीडियो के लिए कब से demand कर रहे थे and I feel कि अब मैं जो है proper position में हूँ कि मैं आपको इन दोनी बाइक की बारे में in depth बता पाऊँ देखो अगर category wise बात करें तो दोनों ही bike बहुत different है Himalayan अपनी hardcore adventure bike है and Scramler obviously एक Scramler bike है एक city bike है जिसमें आपको better suspension मिलता है better आपको ground graders मिलती है road plus off-road tire मिलते है एक better riding posture मिलता है so दोनों का purpose different है but कुछ reason है जिसकी वज़े से इन दोनों का ही comparison बनता है first of all ये दोनों ही bike एक साथ launch होई है and एक segment में launch होई है price wise बात करें तो भी एक segment है अगर हम power wise बात करें तो भी एक ही segment है दोनों में almost 40 PS power है almost 40 plus NM torque है दोनों bike में आपको अच्छी ground graders मिलती है अच्छे suspension मिलते है upright riding posture मिलता है road plus off-road tire मिलते है तो कई न कई दोनों bike's capabilities जो है काफी similar है I'm not saying कि दोनों की सारी capabilities similar है but काफी कुछ capabilities इतन bike की similar है so very good morning guys and video start करने से पहले एक request कि अगर आपको देखने के बाद में video अच्छा लगे तो एक like एक comment एक share और channel को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लेना seat head कितनी है जो theoretical specs है उसकी बात नहीं करेंगे practical बात करेंगे ये दोनों bike चलने में कैसी है कौन से terrain पे कौन सी bike कैसे perform करती है क्या pros है क्या cons है क्या सर्विस experience रह कितनी vibration है कितनी नहीं है मेरी कोशी ये रहेगी कि मैं वो सारे points discuss करूँ जिससे आप लोगों को decision लेने में easy रहे कि आपके लिए आपकी recommend के लिए कौन सी bike ज्यादा suitable है and video start करने से पहले एक और request maybe ये video थोड़ा सा लंबा हो जाए but अगर आपने ये video without skipping पूरा देख लिया तो आपको इन दोनों bikes related कोई भी doubt दी रहेगा आपकी जो भी doubt है वो सारे दूर हो जाएंगे तो पहले बात करते हैं looks की fit and finish की and build quality की देखो looks जो है वो बहुत ही subjective चीज है हर एक की individual choice है but मेरे recording अगर हम generally बात करें तो ये दोनों ही bike बहुत good looking है Himalayan 450 एक proper kind of big adventure touring bike लगती है and अपनी scrambler ये तो एक normal scrambler लगती है काफी sleek bike लगती है and इसकी looks भी काफी appealing है तो looks wise मेरे recording दोनों ही bike अपनी segment में amazing है and बात करें fit and finish की तो देखो इस bike को मुझे 5 मैने हो गये and पांच महिनों में इसकी fit and finish में कोई भी कमी मैं निकालने पाया हूँ तो I can surely say कि इस segment में मैंने पुराने वीडियो में भी शेर किया है कि इस segment में इस spike से better fit and finish चाहे वो triumph speed हो या scrambler हो ये वाली दोनों में fit and finish में कोई भी कमी नहीं है सब कुछ perfect है जो ये switch gear है इसकी quality हो या फिर आपके ये paint की finish हो इस tank पे paint की finish हो nut bold हो welds point हो और ये grab rail की quality जो है आगे ये जो fiber है ये fiber लगा हुए इसकी quality mud flap की इसकी quality सब कुछ fit and finish में कोई कमी नहीं है I can surely say कि ये perfect है fit and finish में अगर बात करें हिमालन की इसको अगर हम compare करें पुरानी हिमालन से हिमालन 411 से तो बहुत upgrade आया तो I can surely say अगर उसकी fit and finish उस पुरानी हिमालन की 100 में से उसको 30-35 marks देंगे तो इसमें में बोल सकता हूँ कि 75 marks दे सकते हैं ये बाइक भी काफी अच्छी है fit and finish में कुछ जगा मुझे फिल होता है कि कुछ चीजे थोड़ी सी better हो सकती थी for example ये nut bolt है थोड़ी और लगते हैं ब्लाइक कलर के होते या फिर hexa ना होते element होते ये चीज हो गई ये fiber part जो है इसके फोड़ी से ये you can see hulky quality है but not a major thing हम इन दोनों बाइक को compare कर रहे है तो मैं बोल रहा हूं कि इस बाइक की fitted finish हो है इससे बड़ी better है and अगर हम stand alone बात करें तो I can surely say कि Himalayan की fitted finish काभी अच्छी है तो अगर मुझे marks देने हो दोनों में से एक चूज करना हो तो मैं इसको चूज करूँगा out of ten nine marks out of ten seven and a half marks which is not bad अब मैंने एक vlog share किया था अपनी Triumph का ownership experience उसमें मैंने अपना experience share किया था इस बाइक का तो आप में से काफे लोगा ने comment किया था कि इस बाइक की build quality में कुछ issue है इसके rain band हो रहे हैं पर ट्रस्ट मी यार मैंने इस बाइक को अच्छी कासी इस बाइक मैंने ओफ रोडिंग करी है मुंसियारी की vlog में देखो जाकर उसमें मैंने अच्छी कासी में ओफ रोडिंग करी है बाकि मैंने Triumph Speed में लदाक किया है जांसकार किया है अच्छी तरह से उस बाइक को रगड़ा मैंने मुझे तो मेरे कॉर्डिंग यार इस बाइक के build quality में को issue नहीं है मतलब at least मुझे तो feel नहीं हुआ अब इस बाइक में भी मैंने अच्छी खासी offloading की है बाकि इन दोनों ही बाइक को मैं लदाक और स्पिती ले जाने का पहन गर रहा हूँ कब कोई सी बाइक जाएगी वो आपको मालू चलेगा आगे अब बात करते हैं engine की and power की देखो वैसे तो इन दोनों ही बाइक में almost 40 PS power है and 40 plus Nm of torque है but I feel कि दोनों का जो engine का character है बहुत different है यह एक adventure touring bike है and इसका engine accordingly touring के लिए tuned है and यह एक scrambler है तो इसका engine जो है एक like quick power, quick torque के लिए उसके according tuned है मतलब दोनों ही अपनी segment में काफी अच्छे engine है अगर हम बात करें scrambler की इसमें आपको low end amazing मिलता है mid end amazing मिलता है top end जो है उतना amazing नहीं है जितना इसका low end और mid end है वहीं अगर हम बात करें हिमालन की इसमें आपको low end उतना amazing नहीं है इसमें जो आपको power मिलती है वो मिलती है 3000-3500 rpm के बाद में but mid end अच्छा है top end बहुत अच्छा है इसका तो touring के लिए हमें bike में top end अच्छा होना चाहिए वो इस bike में है and एक scramler में मैं recording mid end और low end जो है वो ज़्यादा अच्छा होना चाहिए वो हमें इस bike पे मिलता है मैंने इन दोनों ही bikes में almost I think 140-145 की जो speed है वो touch करी है and जो मेरा riding style है मैं close to 110-115 की speed पे cruising करता हूँ मैं वो cruising इस bike पे भी कर लेता हूँ वो cruising 115 की speed पे इस bike पे भी कर लेता हूँ कोई दिखर नहीं होती है but अगर आप मुझे पुछोगे कि दोनों bike का sweet spot क्या है तो I'll say कि इस bike का sweet spot है वो है 90 km per hour and इसका है 100 अब मैं बात कर रहा हूँ speed spot की that means कि जिस speed पे इन bikes का engine एकदम comfortably फिल करता है मतलब आपको बिल्कुल भी नहीं लगता कि आप bike का engine को हलका साब push कर रहे हो no doubt इन दोनों ही bikes को आप 120 की speed तक अराम से all day long cruise कर सकते हो पर ठीक है वो थोड़ा बहुत थील होगा कि आप push कर रहे हो but that's not an issue so 90 की speed इसके लिए and 100 की speed इसके लिए most comfortable speed है अब engine की बात हो रही हो power की बात हो रही हो और vibration की बात ना हो ऐसा possible नहीं है क्योंकि यह बहुत होगा concern होता है कि vibration कितनी है vibration बोल लो या buzzing बोल लो कुछ भी बोल लो तो इन दोनों बाइक्स में buzzing है for sure है I was surprised कि जब इस बाइक के starting में वीडियो आये थे तो starting के वीडियो में everyone was saying कि इसमें बिल्कुल भी vibration नहीं है एकदम smooth engine है तो भाई ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आपकी कोई भी single cylinder bike जिसमें आपको 40 PS power मिल रही है मेरे recording ऐसी कोई bike market में नहीं है जिसमें बिल्कुल भी vibration नहीं हो तो single cylinder bike में 40 PS power के साथ में आपको buzzing जो है surely मिलेगी इस bike में भी vibration है इस bike में भी buzzing है मतलब दोनों में buzzing है and कितनी speed पे buzzing आती है कितने पे नहीं आती है मैं इतनी detail में आपको बता नहीं पाऊंगा but हाँ for sure इन दोनों ही bike में buzzing है but main question यह है कि क्या वो annoying है नहीं मुझे दो trip मैंने इस पे कर ली है एक trip इस पे कर ली है दोनों मिलाके मैंने close to 8,000 km bike चला ली है मुझे इन दोनों में vibration, buzzing बिल्कुल भी annoying नहीं लगी and देखो यार main question यह है कि ये दोनों ही bike अपनी segment के latest engine है and I don't feel कि market में इसके लावा कोई ऐसी और bike available है जिसमें आपको इस से कम vibration मिले next, clutch and gear shifting clutch and gear shifting दोनों ही bike में ultimate smooth है मतलब मैं clutch तो compare नहीं कर सकता कि किसमें जादा smooth है but काफी smooth है मतलब आपको बिल्कुल भी feel नहीं होता long rates कर रहे हो आप city में कर रहे हो highway पे कर रहे हो hills पे कर रहे हो आपको gear change करने बढ़ते हैं आपको बिल्कुल भी discomfort फिल नहीं होता बहुत light है and gear shifting जो है वो I can say कि मुझे Himalayan में जादा smooth लगती है that doesn't mean कि Scramler में को issue है but I am just comparing both bikes तो I can tell कि इस में जो है थोड़ा gear shifting है वो जादा smooth है but दोनों बाइक में clutch gear shifting amazing है next suspension suspension में तो this bike is मलब तुफान आए बाइक I don't think कि इस bike के आसपास कोई bike है इस segment में जिसका suspension इस bike का suspension इससे अच्छा हो इस bike को जब मैंने off-roading में चलाया तब मुझे लगा कि कितने बढ़िया suspension है of course this is a hardcore like adventure doing bike है तो suspension अच्छा होना चाहिए off-roading के time पे but same time पे जब आप इस bike को चलाते हो planes में highway पे तो bike बहुत ही planted फिल होती है and I don't know यह कैसे की है company ने but suspension में this is better no doubt scrambler के suspension की बात करें तो इस bike का suspension भी काफी अच्छा है मुझे rough patches में off-roading patches में कोई दिकत हुई नहीं but of course this is not a hardcore off-roading bike तो उसके recording जो है इसका suspension है and इस bike के साथ में ऐसा है कि rough patches में आपको बिल्कुल फिल नहीं होता कोई शू नहीं होता off-roading जो hardcore off-roading patches होते है वहाँ इस bike को smoothly निगा सेथे हो मतलब आपको बहुत जाद स्वोग करने की रिपार्मेट रहती नहीं है तो surely touring के इस पॉड़न में से अगर हम बात कर रहे है लगदा की बात कर रहे है तो इस suspension की साथ में आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली मैंने speed पे लगदा की जांसकार की है और उस bike के suspension जो है काफी अच्छे है but that is not a scrambler और off-roader bike तो I can show you this है कि इसका suspension जो है अमेजिंग है आपको लगदाक स्पिती जैसे terrain में कोई दिक्कत आने वाली नहीं है next is headlight headlight तो दोनों bikes की LED है but दोनों की जो headlight का through है वो एकदम भाईयत है अगर आपको इस bike को city में ride करना है तो तो कोई issue नहीं है आपकर सहते हो क्योंकि आपको जो street light है वो मिलती है but आपको touring करना है night में जहाँ आपको बिल्कुल भी street light नहीं मिलेगी अंधियरा मिलेगा वाँ पर आपको aug slab लगाने पड़ेंगे मैंने इसमें लगा रखता है Mad Dog का alpha Scanner में है Mad Dog की scout X दोनों का throw जो है almost इसका जो throw है वो double है compare to scout X Next, seat height and riding posture पहले बात करते हैं आपने हिमालन की हिमालन की seat height है आपको मिलती है 825 option है इसमें 845 करने की आपको इसमें seat में open करके नेजे से option है इसको change करने की मैंने जो इसकी seat height है वो क्यों यह 845 I'll show you I'm 59 plus और मेरे पाउं जो है kind of flat footing है you can see suspension काफी अच्छा है तो bike थोड़ी बैटती है आपकी and this is the riding posture और मेरी height के recording में तो you can see जो मेरे foot है वो just thigh के mid के बीच में आ रहे है बहुत ही comfortable riding posture है मेरी height के recording अगर 59 plus आपकी height है तो I suggest आपको इस bike की seat height है वो 845 करने चाहिए आपको better riding posture मिलेगा आपको जो आपकी जो knees है वो कम bend होगी and you can see मेरे जो दोनों arms है एक तम comfortable है हलके से bend है बहुत ही जो riding posture है वो काफी comfortable है and settling की बात करें तो see arms straight, upright और हलका सा bend होके आप इस bike पे अराम से settling कर सकते है को issue नहीं है तो अभी तो मुझे इस bike पे कुछ भी handle bar में कुछ change करने की requirement नहीं है नाई मैं इस पे कुछ handle bar riser लगवाने की सोच रहा हूँ I don't know let's see future में कुछ अगर रही requirement हो and अगर बात करें अपनी scrambler की इसकी height है 835 and इसमें भी मेरे kind of flat foot नहीं होते हैं हलके से जो है tiptoe होते है and riding posture इसका भी amazing है I feel की riding posture जो by default मिल रहा है scrambler में मुझे better लगता है मेरी height के लिए for 59 and इसमें भी आपको settling करने में को issue नहीं है in fact इसमें settling करना मेरे लिए फोड़ा easy है इसमें मुझे हलका सा bend जो है कम होना पड़ता है उसमें हलका सा bend जो है ज्यादा होना पड़ रहा है but को issue नहीं है and इसमें भी जो foot pack की position है वो thighs के mid के बीच में है riding triangle जो है almost same है जैसे हमाले में है and I feel कि अगर आपकी height 55 या 55 से उपर है तो आपको इन दोनों bikes को manage करने में touring में कोई दिक्रत नहीं होने वाली है अब बात करते हैं heat की देखो यार जो भी bike आपकी 25 PS से उपर होंगी वो इंडियन वेदर कंडिशन की हीट होंगी मैंने अभी last 6 मिन में काफी bikes ride कर ली है जो कि इस segment की है जाए वो KTM 390 Adventure हो या आपकी BMW की GS310 हो bike थोड़ी पूद हीट करती है नो डाउट इस power के साथ में इन bikes में जिसमें आपको liquid cooling memory है पैन लगा हुए heating को heat को like dissipate करने के लिए तो bike जो है थोड़ी पूद हीट होंगी आपको उसके साथ में used to होना पड़ेगा तो ये बाइक भी heat करती है speed काफी heat करती है जब मैं लड़ाग लेगा था उसको उसको काफी गर्मी थी अपनी हिमालेन भी मैंने अपने लास्ट ट्रिप में हर्चिल वेल के ट्रिप में मैंने फिल किया था ये बाइक heat करती है अगर आप राइडिंग पैंड उसकारोगे तो आपको ज्यादा protection मिलेगी एक पॉइंट मेंस हो गया वो है braking अपनी बाइक हिमालेन की हिमालेन 450 की braking काफी अच्छी है काफी effective है मुझे इस बाइक की braking से कोई भी कम्रेंड नहीं है अपनी scrambler में जो आपको front की braking मिलती है वो तनी अच्छी नहीं है इसमें आपको organic brake pad मिलते हैं अभी company ने इसमें कुछ change किया है ये brake lever जो है change किया इसका तो इससे जो pressure है वो थोड़ा जाता है तो braking थोड़ी सी ज्यादा better हो गई है इसमें आपको brake pad जो है अगर टूरिंग करनी है तो आपको front के brake pad जो है आपको change करने पड़ेंगे मैं सोच रहा हूँ कि एक बार ये brake pad जो है पूरे घर जाएंगे तो उसके बाद में मैं कुछ different जो है better जो है brake pad इस्टाल कर रहूंगा अब बात करते हैं एक main point की यह point ऐसा है कि अगर मैं आपको यह अपना जो review है यह मैं starting में आपसे शेयर करता bike लेने के बाद में शेयर करता तो मैं शायर आपसे यह शेयर ना कर पाता वो है ease of riding देखो यार मैंने अपनी Honda Highness पे लदा किया है अपनी speed पे लदा किया है इस bike पे भी मैं I think bike लेने के बाद में दो दिन बाद मैं निकल गया था hills पे and I was so confident मुझे कोई दिक्करत नहीं हो थी मज़ा आए था bike को चलाने में bike के साथ fun करने में मज़ा आए था इसका जो ease of riding है वो काफी ऐसा है कि अगर आप न्यू हो राइडिंग में long distance touring में न्यू हो तब भी इस bike के साथ में आप बहुत जल्दी used to हो जाओगे लेकिन जब मैंने Himalayan के साथ में first trip किया था अपना Manali का तो मैंने उस vlog में share भी किया था कि मुझे इतना confidence starting में नहीं आ रहा था आपको एक adventure touring bike को चलाने के लिए थोड़ा time लगता है used to होने में bike को समझने में इस bike में आपको आगे मिलते हैं 21 inch के tire मिलते हैं आपको जोड़े पतले हैं compared to 19 inch cornering में मुझे इस bike में उतना comfort नहीं आ रहा था I was not able to push the bike Manali में उस time पर I was able to enjoy this bike तब मैं इस bike के साथ में fun कर भा रहा था and I was able to feel the capabilities of this bike इस bike में कितनी capabilities हैं तो आपको एस bike को एक adventure touring bike को enjoy करने के लिए थोड़ा सा skill set जो है एक और करना पड़ेगा उसके लिए आपको कुछ training लेने की requirement नहीं है आप ठीक है ओफ्रोड़िंग के लिए आपको training लेनी है तो आप ले सकते हो but otherwise थोड़ा time लगता है आपको used to होने में एक adventure touring bike में but इस bike इस पर साथ में ऐसा है कि आपने bike आज ली लेके निगल दो Himalayan जो है एक top heavy bike है compared to Scambler इस bike में आपको weight बिल्कुल भी फिल नहीं होता अगर जैसे मैं यहाँ बैठों bike पे और so light you feel so light जबकि इस bike में और उस bike में just 10 kg का weight का difference है but उस bike में आपको weight फिल होता है आप आगे पिछी करते हो तो so I can surely say कि इस bike के साथ में एक new rider को काफी मज़ा आने वाला है starting में इस bike में आपको third time लगेगा used to होने में but जब आप used to हो जाएंगे इस bike के साथ में I'm sure you're going to enjoy this bike अब बात करते हैं कि कौन से terrain में कौन सी bike इन दोनों में से best perform करती है best feel होती है अगर मैं बात करो city riding की bumper to bumper traffic की no doubt अपनी scambler जीज जाएगी बहुती nimble बहुती easy to ride bike के लोती है आपको no doubt full marks to scambler अब बात करें highway की highway touring की तो आपकी Himalayan better perform करती है उसके दो-तिन reason है first of all इसका जो engine है वो आपको top end में amazing performance देता है secondly suspension जो है काफी amazing है इसके वो इसके भी है third main reason जो मुझे लगता है अगर आप दिखोगे Himalayan में मैं यहां बैठा हूँ यहां तक जो है wind blast कम हो जाएगा तो मुझे इसके उपर wind blast feel होगा इस bike में Himalayan में by default क्यूंकि adventure touring bike जो होती है वो आगे से raised रहती है तो आपका wind blast कम हो जाता है for sure but वहीं अगर मैं बात करूँ अपनी scramber की तो इसमें थोड़ी दिखत यह है कि मुझे यहां से पूरा throughout इधर wind blast जो है feel होगा so wind blast अगर आपको कम feel होगा आप 120 speed में चला रहे हो तो no doubt fatigue कम होगी थकान कम होगी that's why I can surely say कि highway पर यह bike जो है better perform करती है अब बात करें mountain twisties की no doubt यह bike mountain twisties पे better perform करती है reason being कि इसका low end अच्छा है middle end अच्छा है मेरे first trip पे जब मैं hills पे गया था तो जब मैं bike पे turn ले रहा था steep height पे मेरे mind में था कि gear मेरा second gear होगा या third gear होगा मैंने notice किया तो यह bike fifth gear में थी तो इसका low end इतना अच्छा है कि आपको gear मालूब जलता है नहीं कोई सी gear में चल रहे हो आप तो इस bike के साथ में आपको mountain twisties में बहुत बदा रहता है तो mountain twisties के लिए यह bike better है अगर बात करें hardcore off-roading की no doubt worst case में Himalayan is best next important thing is mileage mileage देखो मैंने इन दोनों की bike की mileage है वो मैंने city में कभी चेक नहीं करी है highway पे आपकी जो mileage है bike की वैसे mileage आपकी वो riding style पे बहुत ज़्यादा करती है मेरी आदत है मैं bike को काफ़ ज़्यादा push करता हूँ तो मुझे mileage मिल रही है इस bike हाइवे पे वो close to आप बोलते हो कि overall 30 km per liter की मिल रही है mileage and वही मैं बात करूं स्केमलर की तो इसमे 27 28 तो 28 km का difference है दोनों की mileage में when it comes to highway riding city में मुझे होता है कि इस bike की mileage मैंने कभी notice नहीं कर रही है still मैं टैंक मैंने अभी last time trip किया था उससे पहले मैं ड्रास्टिकली जो है कम हो जाती है next service cost and service interval देखो दोनों bike की service cost है first service cost इस bike की थी I think close to 2,000 रुपीज इसकी भी आती उतनी थी आती 900 रुपीज थी 2100 रुपीज थी मुझे ध्यान नहीं है but more or less same ही है economical है and जो service interval है इस bike का है 5000 km और 6 month इसका है 16,000 km इस bike को मैं अभी I think 500,000 km और चलाने के बाद में एक बार इसका engine oil check करा हूँआ और अपना experience share करूँआ and I feel कि इसका engine oil in any case 16,000 km चलने वाला नहीं है filter में बता चुका हूँँ कि इस bike का prime speed का मैंने 5000 km के बाद में change कराया था so I don't know how company has quoted 16,000 km service interval for these bikes I feel कि इन दोनों bikes को यह आपको 5,000 km में service कराना पड़ेगा अब बात करते हैं इन दोनों bikes के top two positive points की इस bike में मुझे लगता है top two positive points है वो है first इस bike में है suspension as I told you amazing suspension second highway performance इस bike का weight है close to 200 kg यह bike highway पे बहुत stable बहुत ही practical होती होती है and I was impressed मैं इस bike को first time लेके गया था Malali trip पे and अभी मैं जब हच्छिल से लेके आया इसको मैंने एक दिन में इस bike को non-stop 4 गंटी राइट किया so I can surely say कि इस bike की जो highway performance है वो amazing है and अगर बात करें अपनी scramler की तो इसका जो topmost point है topmost positive point है वो इसका है low end and mid end जो है वो उसकी वज़े से यह बाइक mountain pistis पे बहुती amazing फील होती है मतलब आपको actually मज़ा आता है अगर आप इस bike को first time में लेके जाओगे पाड़ों में तो आपको फील होगा कि आपको कितना मज़ा आने वाला इस bike के साथ है secondly flickability 190 kg के आसपस का weight है still आपको city में maneuver करने में mountain pistis में आपको बेलगोल भी भी फीलने होता कि इसका weight जो है 190 kg है so I can surely say इसका engine एक इसका best point है low end and mid end ही बत करें second flickability आप बात करते है negative points की अपने हमालन में जो को छोटे मोटे negative points है उसकी बात नहीं करूंगा जैसे concept का issue आ रहा कुछ बंदों को मुझे आसे को issue नहीं आया एक इसमें जो है वो की की आवास सी आती है कुछ fuel indication की fuel pump है उसकी आवास आती है I don't know क्या है वो है उसकी बात नहीं करूंगा जो major negative point है मुझे लगते है इस bike में वो क्या है सबसे बड़ा negative point इस bike में आपको tubeless spokes नहीं मिलते हैं मैं recording company को थोड़ा wait करके with tubeless spoke इस bike को launch करना चाहिए था क्योंकि touring के time पे आप बिल्कुल नहीं चाहोगे कि आप पंचर के लिए आप tyre निकालो और tube निकालो और पंचर लगाओ अगर आपको आती भी होगी ना tube निकालो के पंचर लगाना तब भी या ट्रस्ट में आप लद्दाग में हो jungle में हो highway पे हो किस condition में हो रात में हो दिन में हो वो बहुत hassle वाला काम है tube निकाला पंचर लगाना I feel की company को इसमें जो है tubeless spokes देने जाहिए थे स्टार्टिंग में मैंने अपनी बाइक में जो है tubeless convention करवा ली है spokes वही है टायर वही है इसमें मैंने way to speed का tubeless convention करवाया है उसका link उपर आ रहा होगा आप check कर सकते हो second इसमें जो negative point है मुझे लगता है वो है traction control की कमी traction control जो है बहुत ही amazing बहुत ही basic safety feature है जो आजकल by default इस segment की bikes में सब में आ रहा है अपनी Honda Hynes में भी traction control मिलता है अपनी speed में भी traction control है scrambler में भी traction control है इस bike में नहीं है तो I feel कि इस segment की bike में traction control होना चाहिए था ये दो है main negative point इस bike में बट ये दोनों ही point जो है deal breaker नहीं है for sure अब बात कर रहे है अपनी scrambler की तो इसमें एक negative point ये है इसका service network अभी Triumph का service network काफी limited है I think Pan India close to 3035 dealer है sales के लिए service के लिए वही अगर बात कर रहे है आरी की तो इसका service network है 2500 है Pan India में Ladakh and Speedy आप दूर दूर तक भूल जाओ इस bike का कोई service center नहीं है तो ये एक negative point है and एक और negative point actually जे negative point जो second बता रहा हूं आपको है ये इस bike का नहीं है वो touring के लिए इस bike का जो tank है वो है 13 liters का तो 13 liter के tank अगर आपको bike को touring करनी है तो वो एक limitation है especially जबकि इस bike की mileage 30 km per liter की है इसमें होता कि है आपका fuel tank में close to 6-6 liter बच जाता है तब आपका इस में low fuel का alarm आजाता है आपको 200 km के बाद में आपको इस bike में low fuel का आजाता है तो ये एक issue रहता है कि आप लॉन दूस्टे शूदिंग कर रहे हो तो हर 200-200 km या maximum 200 km के बाद में आपको इस bike में fuel कराना पड़ता है आप लग्दाग जाओगे या स्पीती जाओगे तो आपको काफी stretch पे fuel काम मिलेगा कैसे मिलेगा वह आपको ध्यान रगना पड़ेगा consciously वहीं इसकी टैंक के बेस्टी है तो अगर आपको टूरिंग करनी है तो हाँ बोलते हो कि इस bike का जो है वह एक drawback है but again this bike is not for adventure touring and इस bike में एक और negative point था वह था engine stalling issue अब वह issue जो है इसका bike का issue update किया था या फिर I think RPM set किया थे कुछ service center में उसके बाद से वह issue जो है काफी कम हो गया I think मुझे काफी rarely आता है वह maybe you know once in 10 rides बोल बोल कि मेरा गलास हो गया और मुझे brake लेना पड़ गया पानी पीना पड़ गया अब आते हैं main question में कि मेरे कॉर्डिंग इन में से कौन सी bike इसको लेने चाहिए अगर आपकी requirement है कि आपको city में राइड करनी है purely city में राइड करनी है आपको daily commute करना है daily bumper to bumper traffic में bike ride करनी है तो मेरे कॉर्डिंग this is the bike for you इस bike का plus point city में यह है कि एक तो काफी nimble feel होती है top heavy नहीं है इसकी तरह इसमें आपको riding posture city और touring के सबसे comfortable मिलता है इसका low end अच्छा है इसका mid end अच्छा है तायर आपको इस bike में जो आगे के 21 इसके मिल रहे है इस bike का जो fun है वो है आपका offroading में and highway पर city के लिए starting में आप यह bike ले तो लोगे daily commute करने के लिए road presence जो है इस bike ही काफी अच्छी है लोग आपको मूड के देखेंगे मजा आएगा उस चीज में but कुछ time बाद आपको feel होगा कि उतना fun उतना comfort कोई भी vehicle आप लोग गेरा city daily commute के लिए वो practical जाधा होना चाहिए तो I don't think कि यह bike जो city daily commute के लिए इतनी practical है हाँ आपको कभी कभी चलाने है city में तो एक अलग बात है बाद मैं बात कर रहा हूँ daily commute की तो daily commute करना आपको city करनी है तो आपको यह bike रेने चाहिए इन दोनों में से second scenario अगर आपकी requirement है कि आपको city भी करना है आपको city में ride करनी है तोड़ी बहुत आपको touring भी करनी है उस case में आप इन दोनों में से कोई भी bike ले सकते हो no issues अगर आपकी priority है कि आपको दोनों करना है बट आपको highway आपकी जादा priority है कि आपको highway पे जादा comfort रहे आपको जादा like long tour करने है आपको तो आप Himalayan ले सकते हो आपको ऐसा है कि mixed requirement है लेकिन आपके लिए city priority है कि मुझे city में commute भी करना है Delhi commute भी करना है और touring भी करना है then you can definitely go with this bike Scramler एक adventure touring bike नहीं है बट इस bike के साथ में आप Pan India Touring अराम से कर सकते हो you can do Kashmir टो करने को मारी you can do North East, you can do Nepal आप इस bike के साथ में सब कुछ कर सकते हो and finally अगर आपकी requirement है कि आपको purely touring करनी है long distance touring करनी है तो मैं recording आपको Himalayan लेने चाहिए इस bike के साथ में used to होने में आपको थोड़ा सा time लगेगा but once you are used to you are going to enjoy this bike for sure लेने को आप ये bike Scramler भी ले सकते हो अगर हम purely touring की बात करें तो Himalayan में और Scramler में tank capacity है वो 17L की है and Scramler की 13L की है तो ये बहुत बड़ा factor है secondly Himalayan में आपको wind blast से protection मिलती है as I said इसका जो tank raised है तो kind of आपको अच्छी कासी wind protection मिलती है compare to Scramler and I feel कि अगर आप Scramler में wind shield भी लगा लेंगे wind blast को रोकने के लिए तब भी वो उतनी effective नहीं होगी इतनी हमालन में होगी अगर ये दोनों point tank capacity and wind blast आपके लिए matter नहीं करते then for sure you can go with Scramler for touring and यार आप में से काफी लोग ने मुझसे बहुत बार पूछा एंस्टाग्राम पे YouTube में कि मेरी इन दोनों में से favorite bike कुन सी है तो मेरा अंसर यह है कि यार ये दोनों ही bike अपनी segment में amazing bikes है मैं यार ये इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि ये bike में on करता हूँ ये दोनों bike में on करता हूँ actual में ये दोनों bike amazing है and देखो आपने कोई भी review देख लिया आपने मेरा review देख लिया या किसी और व्लॉग देख लिया but I strongly recommend कि आप जाओ अगर आपको इन दोनों bike में से कोई bike लेनी है दोनों bike's के test ride लो एक बार नहीं, दो बार लो, तीन बार लो then अपने according decision लो and I am sure जो मैंने अपना experience आपसे share किया है उससे आपको थोड़ा बहुत benefit मिलेगा and अगर व्लॉग अच्छा लगा हो तो यार एक like, एक comment जरूर करना So that's all, I suppose मैंने सारे points cover कर ली है मैंने कोई point miss ने किया still मैंने कोई point ने miss कर दिया है तो I know, आप मुझे पूछ लोगे comments पे show ले आप पूछ लेना, मैं reply करूँगा जरूर करूँगा, may be reply लेट आए but मैं करूँगा जरूर, तो ठीक है फिर यार मिलते है next vlog में जो एक नया trip है वो भी start होने वाला है, कौसी bike पे होगा touring जो है अपनी दोनो bike पे होगी, किसी पे ज़्यादा होगी, किसी पे कम होगी, बट होगी दोनों पे ही, अपना अगला trip जो है वो जल्दी ही start होने वाला है उसके बारे में मैं आपको next vlog में बता हूँगा तो ठीक है फिर मिलते हैं next vlog में Till then, ride safe, drive safe, take care and goodbye